तो दोस्तों NIOS विद्यार्थियों को एक बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है कि उन्हें अपना पूरा जो एक टाइम है वो नहीं मिल पा रहा है और भी उन्हें कई सारी दिक्कत परेशानी हो रही है। तो दोस्तों होता है क्या है कि हम में से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जब अपने Exam Centre पर जाते हैं एग्ज़ाम देने के लिए तो एक बड़ी समस्या तो ये की आती है कि हमें टाइम से एंट्री नहीं मिलती। जी हाँ, तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनकी समस्या आ रही है, जिन्होंने अपना हमें कमेंट भी किया है कि उन्हें अपने टाइम से अपना एंट्री नहीं मिल रही। तो यहाँ पर अपना देखा जाए कि उन्हें एंट्री मिल रही है अपने जो है कि सवा दो बजे, ढाई बजे या पौने तीन बजे या इससे भी ज़्यादा लेट अपना के जो अपना एंट्री मिल रही है। तो ऐसे में स्टूडेंट को पूरा प्रॉपर टाइम नहीं मिल पा रहा है। अब चलिए ये है कि चलो किसी वजह से बाय चांस कभी अपना लेट एंट्री हो रही है, लेट अपना एग्ज़ाम शुरू हो रहा है, तो उस हिसाब से उन्हें अपना एक्स्ट्रा टाइम भी देना चाहिए, जो कि अपना वो भी नहीं हो रहा है कि उन्हें अपना एक्स्ट्रा टाइम दिया जाए। यहाँ पे हमारा बनता है क्या है कि पूरा प्रॉपर जो तरीका बनता है कि लगभग अपना एग्जैक्ट अपना दो बजे के आसपास तो एंट्री दे देनी चाहिए। जी हाँ, जो कि अपना नहीं हो रही। और दूसरा यहाँ पे हमारा बनता है कि दो बजे एंट्री देंगे तो कम से कम पाँच मिनट तो लगेगी लगेगी अपने क्लास रूम में पहुँचने के लिए, अपने बेंच सेटिंग तक पहुँचने के लिए पाँच मिनट तो लगे लगेंगे अपना एंट्री लेने पर। लेकिन दूसरी समस्या ये आ रही है कि उन्हें अपना आंसर शीट जो मिलती है लिखने के लिए वो भी उन्हें अपने टाइम से नहीं मिल रही। तो चलिए किसी तरह से अपना क्लास में अपना पहुंचा भी दिया, दो बजे, सवा दो बजे, ढाई बजे पहुंचा दिया, तो भी क्या है कि उन्हें एक दूसरे सबसे बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है कि उन्हें आंसर शीट अपना लेट से ही मिल रही है। तो ऐसे में जो ये आंसर शीट होती है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होती है, जिसे भरने में भी काफ़ी टाइम लगता है। तो एक जो न्यू स्टूडेंट होता है और जो फर्स्ट अपने एग्ज़ाम देते हैं तो कम से कम अपना दस मिनट तो लगे जाते हैं उस आंसर शीट को भरने में, और इस आंसर शीट को भी काफ़ी ध्यान से भरना होता है, तो लगभग दस मिनट के आसपास तो लेके जाते हैं। लेकिन क्या इस चीज़ का भी अपना Exam Centre वाले ध्यान नहीं दे रहे कि भाई हमें अपना जो है कि लगभग दो पाँच तक तो आंसर शीट देनी चाहिए, लेकिन वो भी नहीं दे रहे। लेकिन तीसरी सबसे बड़ी जो समस्या आ रही है कि स्टूडेंट को अपना पंद्रह मिनट जो मिलने चाहिए अपना क्वेश्चन पेपर रीड करने के लिए वो भी नहीं दिए जा रहे। यानी कि दो पंद्रह पर स्टूडेंट को क्वेश्चन पेपर दे देना चाहिए ताकि क्वेश्चन पेपर को रीड कर सके, लेकिन वो भी अपने स्टूडेंट को नहीं मिल पा रहे। अब स्टूडेंट की एंट्री ही हो रही है ढाई बजे, अब ढाई बजे स्टूडेंट अपना एंट्री लेगा, लगभग दो पैंतीस या दो चालीस के आसपास अपना जो है कि सीट पे बैठेगा, फिर उसे अपना क्वेश्चन पेपर भी मिलता है, आंसर शीट भी मिलती है। तो ऐसे में क्या है कि दस मिनट तो अपना जो है कि उसके आंसर शीट को भरने में लग जाते हैं, तो टाइम हो जाता है कितना अपना पौने तीन, लगभग पौने तीन के आसपास हो जा हो जाते हैं। तब ऐसे में जो NIOS वालों ने जो अपना ये तरीका निकाला है कि स्टूडेंट को दो पंद्रह से लेकर ढाई बजे तक क्वेश्चन पेपर रीड करने के लिए दिया जाएगा, तो ये कहाँ तक अपना सक्सेस है, क्योंकि कई सारे सेंटर पर इसको फॉलो करा ही नहीं जा रहा है। तो लगभग अपना दो पंद्रह पर तो मिलना चाहिए क्वेश्चन पेपर, लेकिन मिल रहा है। आप ना हमें कमेंट करके बताएगा भी, क्या आपको टाइम से अपना एंट्री मिली, क्या आपको टाइम से अपना आंसर शीट मिली, या क्या आपको टाइम से अपना क्वेश्चन पेपर मिला, तो अपना कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और यहाँ अपना अगर लगभग अपन पौने तीन बजे के आसपास अपना आंसर शुरू करेंगे तो अपना ये है कि लेट से शुरू कर रहे हैं, लेकिन जैसे अपना टाइम होता ख़त्म होने का तो पाँच मिनट या दो मिनट भी एक्स्ट्रा नहीं देते। जैसे अपना टाइम हुआ कि यहाँ पे पेपर का टाइम ख़त्म हो गया, तुरंत अपना छीनना शुरू कर देते हैं। स्टूडेंट को अपना जो है कि कुछ मिनट भी एक्स्ट्रा नहीं दिए जाते। तो ऐसे में फिर जब स्टूडेंट को पूरा टाइम मिलेगा नहीं तो वो ऐसे में पूरा क्वेश्चन पर कैसे अटैम्प्ट करेंगे, और जब पूरा क्वेश्चन पर अटैम्प्ट करेंगे नहीं, अच्छे से नहीं कर पाएंगे, तो उनके पास होने के चांस क्या होते हैं, कम हो जाते हैं। तो ऐसे में जब रिजल्ट आएगा, अगर सपोज़ अगर मार्क्स कम आते हैं या स्टूडेंट किसी वजह से पास नहीं हो पाता है, तो फिर इसके लिए जिम्मेवार कौन कौन है अपना रिस्पॉन्सिबल। तो NIOS वालों को ये बात अपने अच्छे से समझनी चाहिए कि उन्हें अपना हर Exam Centre पर एक ऐसा अपना पर्सन भेजना चाहिए जो वहाँ पे सारा सिस्टम अच्छे से मैनेज कर सके, सब कुछ अच्छे से अपना गाइड कर सके, ताकि स्टूडेंट को किसी भी तरह का लॉस ना हो, किसी तरह की परेशानी ना हो। तो फाइनली यहाँ पर मैं दो बातें कहना चाहूँगा कि पहले अपना कहना चाहूँगा NIOS वालों से कि आप अपना प्लीज़ अपना चेक करें कि जितने भी अपना Exam Centre है वहाँ पे प्रॉपर तरीके से अपना एग्ज़ाम अपना कंडक्ट हो। दूसरी बात मैं यहाँ पर NIOS स्टूडेंट से कहना चाहूँगा कि आप अपना जो है मिलकर अपना वहाँ पर रिक्वेस्ट ज़रूर करिएगा, क्योंकि एक स्टूडेंट जाएगा तो हो सकता है कोई ना सुने, लेकिन जब काफ़ी सारे स्टूडेंट मिलके जाएंगे और वहाँ जाके अपना डिमांड करेंगे कि हमें टाइम से एंट्री दो, हमें टाइम से क्वेश्चन पेपर दो, हमें टाइम से आंसर शीट दो, तो अगर मिल के जाएंगे, मिल के रिक्वेस्ट करेंगे तो बात हो सकता है सुनी जाए। अगर किसी वजह से अगर लेट हो जाता है तो मैं ये नहीं कह रहा कि अपना जो है कि लेट होना चाहिए या लेट होना सही बात है, नहीं, कि किसी वजह से अगर लेट हो जाता है तो जितना लेट होता है उतना जो है कि टाइम एक्स्ट्रा स्टूडेंट को तो मिले। तो अगर आप सभी स्टूडेंट अगर मिलकर रिक्वेस्ट करेंगे अपने Exam Centre पर तो हो सकता है कि वहाँ पर प्रॉपर तरीके से अपना एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाए। बाकी दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों साथ में ज़रूर शेयर करिएगा ताकि ये मैसेज जो है कि कई सारे विद्यार्थियों को पहुँच सके। और दोस्तों आपकी थ्योरी एग्जाम की तैयारी के लिए मैं ऑलरेडी कई सारे वीडियो बना चुका हूँ जो कि आपको हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, जिनसे तैयारी करके अपने पास होने का पक्का कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको अपना किसी तरह की अगर प्रॉब्लम वगैरह आ रही है अपने एग्जाम को लेके तो अपना कमेंट कर सकते हैं और मैं उसका जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। बाकी दोस्तों मेरी तरफ से आपको शुभकामनाएं कि आपका एग्ज़ाम काफ़ी अच्छा हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thanks watching.